हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. इस वीडियो में हम राजस्थान के मुख्यमंत्रियों के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरे वीडियो जुड़ी अपडेट्स के लिए मेरे इन सोशल मीडिया हैंडल्स को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। सो बिना किसी डिले के वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले हम राजस्थान के बारे में जानते हैं। दोस्तों, राजस्थान यानी राजाओं की भूमि भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग में स्थित राज्य है। दोस्तों, इस राज्य का गठन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ था और राजस्थान की राजधानी जयपुर है और साथ ही दोस्तों जयपुर यहाँ का सबसे बड़ा शहर है। राजस्थान में 33 जिले हैं और दोस्तों क्षेत्रफल के हिसाब से यह भारत का सबसे बड़ा राज्य और जनसंख्या के हिसाब से सातवां राज्य है। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी, इंग्लिश और जो रीजनल लैंग्वेज है वो राजस्थानी है। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान में विधानसभा की सीटों की संख्या 200 है। दोस्तों, अब हम राजस्थान के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री थे हीरालाल शास्त्री। इनका जन्म 24 नवंबर 1899 को जयपुर डिस्ट्रिक्ट के जोबनेर में हुआ था। इनका कार्यकाल 7 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से 5 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, ये अपने पद से इस्तीफा दे दिए थे। इनके इस्तीफे के बाद राजस्थान के दूसरे मुख्यमंत्री रहे सी एस वेंकटाचारी। इनका जन्म 11 जुलाई 1899 को मैसूर के कोलार जिला में हुआ था। इनका कार्यकाल 6 जनवरी 1951 से 25 अप्रैल 1951 तक रहा और इनकी भी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। इनके बाद राजस्थान के तीसरे मुख्यमंत्री रहे जय नारायण व्यास। इनका जन्म 18 फरवरी 1899 को जोधपुर में हुआ था। ये दो बार दोस्तों राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे। इनका पहला कार्यकाल 26 अप्रैल 1951 से 3 मार्च उन्नीस सौ बावन तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। राजस्थान के चौथे मुख्यमंत्री रहे टीकाराम पालीवाल। इनका जन्म 24 अप्रैल 1909 को मंडावर गांव में हुआ था। इनका कार्यकाल 3 मार्च उन्नीस सौ बावन से 31 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, इनके कार्यकाल के बाद जय नारायण व्यास राजस्थान के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने। इनका कार्यकाल 1 नवंबर उन्नीस सौ बावन से 12 नवंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहा। आपको मैं बता दूं, जोधपुर में जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय का नाम इन्हीं के सम्मान में रखा गया। इनके बाद राजस्थान के छठवें मुख्यमंत्री रहे मोहनलाल सुखाड़िया।
इनका जन्म 31 जुलाई 1916 को राजस्थान के झालावाड़ में हुआ था। दोस्तों, इनको आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी कहा जाता है। इन्होंने सर्वाधिक समय तक, लगभग 17 वर्ष तक राजस्थान के मुख्यमंत्री पद पर कार्य किया। दोस्तों, ये उन्नीस सौ चौवन से 1971 तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे। बाद में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के राज्यपाल भी रहे। इनका पहला कार्यकाल 13 नवंबर उन्नीस सौ चौवन से 11 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन, फिर 11 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से 11 मार्च उन्नीस सौ बासठ और तीसरा कार्यकाल 12 मार्च उन्नीस सौ बासठ से 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा। यानी इनका टोटल टेन्योर 13 नवंबर उन्नीस सौ चौवन से 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, इन्होंने राजस्थान के विकास की दिशा में उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान जमींदारी और विस्वेदरी उन्मूलन अधिनियम पारित किया, जिससे राजस्थान में जमींदारी प्रथा को समाप्त किया गया। इसके अलावा दोस्तों, भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देश के सामने आने वाले सबसे महत्वपूर्ण कार्यों में से जब अज्ञानता और बीमारी के उन्मूलन की घोषणा की थी, उस समय अज्ञानता और बीमारी को खत्म करने की चुनौती राजस्थान में सबसे बड़ी थी, क्योंकि यह ब्रिटिश शासन के अंत में भारत के सबसे कम विकसित राज्यों में से एक था। दोस्तों, मोहनलाल सुखाड़िया ने अपने कार्यकाल के दौरान सबसे ज्यादा एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर पर फोकस किया और दोस्तों, इसका परिणाम हुआ कि 1970 के अंत तक स्वास्थ्य और शिक्षा पर राजस्थान की रूपरेखा अन्य सभी उत्तर मध्य भारतीय राज्यों से काफी अधिक थी। आपको मैं बता दूं, इनके कार्यकाल के बाद राजस्थान में कुछ समय के लिए यानी कि 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से 26 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा और राष्ट्रपति शासन हटने के बाद मोहनलाल सुखाड़िया मुख्यमंत्री का पदभार संभाले। इनका चौथा कार्यकाल 26 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ से 9 जुलाई 1971 तक रहा। दोस्तों, इनके बाद राजस्थान के आठवें मुख्यमंत्री रहे बरकतुल्ला खान। इनका जन्म जोधपुर में हुआ था। इनका कार्यकाल 9 जुलाई 1971 से 11 अक्टूबर 1973 तक रहा और दोस्तों, इनकी मृत्यु जयपुर में 11 अक्टूबर 1973 को यानी कि मुख्यमंत्री कार्यकाल के दौरान हुई थी और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। इनके बाद राजस्थान के नौवें मुख्यमंत्री रहे हरिदेव जोशी। इनका जन्म 17 दिसंबर को राजस्थान के बांसवाड़ा में हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 11 अक्टूबर 1973 से 29 अप्रैल 1977 तक रहा। दोस्तों, ये असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल भी रहे हैं और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, इनके कार्यकाल के बाद राजस्थान में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन 30 अप्रैल 1977 से 21 जून 1977 तक लागू रहा।
राष्ट्रपति शासन हटाए जाने के बाद राजस्थान के दसवें मुख्यमंत्री रहे भैरव सिंह शेखावत। इनका जन्म 23 अक्टूबर 1925 को सीकर जिला में हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 22 जून 1977 से 16 फरवरी 1980 तक रहा और इनकी पार्टी जनता पार्टी थी। दोस्तों, राजस्थान में तीसरी बार 17 फरवरी 1980 से 5 जून 1980 तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। प्रेसिडेंट रूल हटाए जाने के बाद राजस्थान के ग्यारहवें मुख्यमंत्री रहे जगन्नाथ पहाड़िया। इनका जन्म 15 जनवरी 1932 को, इनका कार्यकाल 6 जून 1980 से 13 जुलाई 1981 तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, शिवचरण माथुर राजस्थान के बारहवें मुख्यमंत्री रहे। इनका जन्म 14 फरवरी 1927 को गुना ज़िले में हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 14 जुलाई 1981 से 23 फरवरी 1985 तक रहा और इनकी भी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। राजस्थान के तेरहवें मुख्यमंत्री रहे हीरालाल देवपुरा। इनका कार्यकाल 23 फरवरी 1985 से 10 मार्च 1985 तक रहा और इनकी पार्टी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। इनके बाद दोस्तों राजस्थान के चौदहवें मुख्यमंत्री रहे हरिदेव जोशी। इनका दूसरा कार्यकाल 10 मार्च 1985 से 20 जनवरी 1988 तक रहा। दोस्तों, राजस्थान के पंद्रहवें मुख्यमंत्री रहे शिवचरण माथुर। इनका दूसरा कार्यकाल 20 जनवरी 1988 से 4 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक रहा। दोस्तों, हरिदेव जोशी तीसरी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बने और इनका तीसरा कार्यकाल 4 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 4 मार्च 1990 तक रहा। इनके बाद राजस्थान के सत्रहवें मुख्यमंत्री रहे भैरव सिंह शेखावत। इनका दूसरा कार्यकाल 4 मार्च 1990 से 15 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी थी। दोस्तों, राजस्थान में चौथी बार 15 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से 3 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। राष्ट्रपति शासन हटने के बाद तीसरी बार भैरव सिंह शेखावत राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे और इनका तीसरा कार्यकाल 4 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे से 30 नवंबर उन्नीस तक रहा। राजस्थान के 19वें मुख्यमंत्री ashok gehlot थे। इनका जन्म 3 मई उन्नीस सौ इक्यावन को जोधपुर में हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 1 दिसंबर उन्नीस से 8 दिसंबर 2003 तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, इनके बाद राजस्थान की बीसवीं और पहली महिला मुख्यमंत्री रही vasundra raje सिंधिया।
इनका जन्म 8 मार्च उन्नीस सौ तिरपन को बॉम्बे, जो अब मुंबई है, वहां पर हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 8 दिसंबर 2003 से 11 दिसंबर 2008 तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी थी। दोस्तों, ashok gehlot दूसरी बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे और इनका कार्यकाल 12 दिसंबर 2008 से 13 दिसंबर 2013 तक रहा। राजस्थान के 22वें मुख्यमंत्री रहे vasundra raje सिंधिया। इनका दूसरा कार्यकाल 13 दिसंबर 2013 से 16 दिसंबर 2018 तक रहा। दोस्तों, इनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद राजस्थान के 23वें और वर्तमान मुख्यमंत्री हैं ashok gehlot। इनका तीसरा कार्यकाल शुरू हुआ 17 दिसंबर 2018 से। दोस्तों, इनके द्वारा हाल ही में शुरू की गई योजना है indira rasoi yojana। इस स्कीम को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के जयंती पर यानी 20 अगस्त को शुरू किया गया। तो दोस्तों, अगर आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस स्कीम को याद रखिएगा कि ये स्कीम राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने राजस्थान के बारे में और वहां के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में जानकारी प्राप्त की। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल learnforjob को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।